नमस्कार दोस्तों, welcome back to 48 automobiles. मैं हूं आपका होस्ट रोहित, अपने भाई करण के साथ आज आपके लिए बहुत ही बढ़िया वीडियो लेके आने वाला हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं one of the best second base variants के बारे में। We are going to talk about the all new MG Astor super variant. इसकी एक शोरूम की कीमत है 11,49,000। आइए देखते हैं क्या क्या फीचर्स मिलते हैं इसके अंदर आपको 11,49,000 देने से। पर उसके पहले आपको एक रिक्वेस्ट है, हम लोग देख रहे हैं कि आप वीडियोस आके देख रहे हो पर सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, लाइक नहीं कर रहे हो, कमेंट नहीं कर रहे हो, क्या बात है? कुछ नाराज़गी है तो ज़रूर बता दीजिएगा हमें, will try and improve it. But then अगर आपको पसंद आ रहा है तो definitely like, share, comment and subscribe. आइए देखते हैं क्या क्या फीचर्स मिलते हैं। सबसे पहले आप इसका फ्रंट का लुक देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा सुपर्ब और डैशिंग लुक आ रहा है। MG की बहुत ही बड़ी आपको ब्रांडिंग मिल जाती है सामने, और ये पूरी सेलेस्टियल ग्रिल दी गई है, काफ़ी वाइड ग्रिल है और जो उसका लुक आ रहा है बहुत ही अच्छा आ रहा है। ब्लैक एंड सिल्वर कलर का डुअल टोन ग्रिल दिया गया है। मेन है इसके हेडलाइट्स। हेडलाइट्स जो आपको हॉकाई डिज़ाइन में दिए गए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो पूरी एलईडी की स्ट्रिप दी गई है जो कि DRL as well as indicators के हिसाब से काम करती है। नीचे अगर यहाँ पे आप देखते हो तो मेन आपको प्रोजेक्टर सेटअप मिल जाता है एलईडी का, वो भी काफ़ी अच्छा दिखता है। बम्पर आप देख सकते हो, डुअल टोन बम्पर दिया गया है ब्लैक एंड बॉडी कलर का। यहाँ पे नीचे आपको फॉग लैम्प्स मिल जाते हैं और ये जो डिज़ाइन एलिमेंट है वो भी काफ़ी अच्छा दिखता है। तो सामने से तो ये बहुत ही ज़्यादा डैशिंग लुक आ रही है। बोनट का आप लुक देख सकते हो, बोनट भी काफ़ी अच्छी तरह से दिया गया है। दो क्रीज लाइंस दी गई है जो कि कार के एंड तक जाती है। अब आप इसका साइड का लुक देख सकते हैं। सबसे पहले आपको पूरा व्हील आर्च मिल जाता है ब्लैक कलर का, और यहाँ पे थोड़ा सिल्वर कलर की डिज़ाइन एलिमेंट दी गई है जो कि ऑल राउंड द कार जाती है। यहाँ पे अगर आप देखते हो तो क्रीज लाइन दी गई है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्रीज लाइन है जो कि कार के एंड तक जाती है, तो बहुत ही एंगुलर लुक आता है साइड से। नेक्स्ट इसके अंदर आप देख सकते हो आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। तो बेस सेकंड वेरिएंट से अलॉय व्हील मिल रहा है। It is a big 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 thumbs up. Seventeen inches के अलॉय व्हील्स दिए गए हैं। टायर साइज की बात की जाए तो it is two one five fifty five R seventeen. M G का लोगो भी मिल जाता है उसके ऊपर। साइड में आप देख सकते हो यहाँ पे आपको ओ आर वी एम्स दिए गए हैं, white and black dual tone, और यहाँ पे आपको एल ई डी इंडिकेटर्स मिल जाता है। बी पिलर आपको ब्लैक कलर में मिलने वाला है, सी पिलर भी आपको ब्लैक कलर में मिलने वाला है। यहाँ पे नीचे आपको पूरी क्रोम की बेल्ट लाइन दी गई है जो कि साइड से लुक काफ़ी अच्छा दिखा रही है इसका। ऊपर यहाँ पे आपको रूफ रेल्स मिल जाते हैं। डोर हैंडल्स की बात करते हैं तो आपको इसके अंदर क्रोम एंड व्हाइट कलर के डोर हैंडल्स दिए गए हैं, तो वो भी काफ़ी अच्छे लुक आ रहे हैं। अब पीछे से चलते हैं, पीछे से देखते हैं कार कैसी दिखती है। अब आप MG Astor का रेयर का लुक देख सकते हो। रेयर से बहुत ही ज़्यादा क्लासी और डैशिंग दिखती है कार एक्चुअल में। सबसे पहली बात ये इसके टेल लैम्प्स आप देख सकते हो, स्प्लिट टेल लैम्प्स दिए गए हैं, वो भी पूरे एलईडी के डिज़ाइन एलिमेंट में काफ़ी सुपर्ब दिखता है। ये जो एलईडी टेल लैम्प्स है is looking really really good and ultimate. MG की ब्रांडिंग मिल जाती है आपको, which doubles up as a door opening handle.
Astor की ब्रांडिंग मिल जाएगी आपको और जेड एस की ब्रांडिंग यहाँ पे। वाइपर, वॉशर, डिफॉगर तीनों चीज़ें मिल जाती है। High stop lamp with integrated spoiler. ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना ब्लैक कलर का मिल जाता है। बम्पर आप देख सकते हो, अगेन बॉडी कलर बम्पर, और नीचे आपको स्किड प्लेट्स दिए गए हैं। यहाँ पे एग्जॉस्ट डिज़ाइन एलिमेंट दिया गया है, फेक एग्जॉस्ट है, एग्जॉस्ट तो नीचे है, मतलब ये थोड़ा डिज़ाइन एलिमेंट दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छा दिखता है। रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं आपको यहाँ पे और आपको तीन रिवर्स सेंसर्स मिल जाते हैं। ड्राइवर्स एंड से भी आपको सेम लुक मिलने वाला है। अब इसका की देख सकते हो आप, लॉक अनलॉक का बटन मिल जाता है और आपको ओपन द बूट बटन भी मिल जाता है। MG की ब्रांडिंग मिल जाएगी और ये फ्लिप की दी गई है जो कि सुपर्ब दिखती है। सेम दोनों भी कीज़ आपको फ्लिप की मिल जाती है। अब आपको इसका बूट स्पेस दिखा देते हैं MG Astor का। आप देख सकते हो काफ़ी बड़ा बूट स्पेस मिल जाता है, बहुत सारे सामान ईजिली आ जाएंगे इसके अंदर। आपको ट्रे भी मिल जाता है बट करंटली अभी नहीं है क्योंकि it is a new car, तो बाद में लग जाएगा। और नीचे आपको spare wheel and tool kit दोनों मिल जाते हैं और आपको बूट लाइट भी दिया गया है। So that is also a big big thumbs up. अब आपको इंटीरियर्स दिखा देते हैं। ये आप इसका डोर पैनल देख सकते हो, डुअल टोन में दिया गया है। यहाँ पे पूरा आपको लेदराइट फिनिश दिया गया है जो कि काफ़ी smooth and nice to touch and feel है। फोर डोर पावर विंडोज यहाँ पे मिल जाता है, लॉक अनलॉक स्विच मिल जाता है, डोर ओपनिंग लीवर दिया गया है और उसी के अराउंड आपको पूरा सिल्वर कलर का डिजाइन एलिमेंट दिया गया है जो कि सुपर्ब दिखता है। यहाँ पे आपको बॉटल होल्डर मिल जाता है, थोड़ा बहुत सामान रखने के लिए जगह दी गई है। These are speaker vents. यहाँ पे अगर आप साइड में देखते हो तो यहीं पे आपको ओआरवीएम के कंट्रोल्स दिए गए हैं जो कि आपको ड्राइवर साइड में दिया गया है। अब MG Astor के अंदर आके बैठ चुका हूँ मैं। सीट्स के कंफर्ट की बात कर लेते हैं। बहुत ही कंफर्टेबल सीट्स मिलती है आपको with height adjustable, so that is a big big thumbs up. Next अगर आप बात करते हो तो बैठने के लिए तो बहुत ही बढ़िया है, आपको साइड में यहाँ पे भी अच्छा कंफर्ट मिल जाता है, तो बॉल स्ट्रिंग काफ़ी अच्छी है। अब इसका इंटीरियर आपको दिखा देते हैं। अब आप इसका इंटीरियर का पूरा लुक देख सकते हो। बहुत ही अच्छा थ्री लेयर डैशबोर्ड मिल जाता है। ऊपर यहाँ पे आपको सॉफ्ट प्लास्टिक दिया गया है और ये पूरी सिल्वर कलर की डिज़ाइन एलिमेंट दी गई है जो कि आपको एसी वेंट्स के ओर लेके जाती है। यहाँ पे आपको पूरा लेदराइट फिनिश दिया गया है, सॉफ्ट टच मटेरियल है, बहुत ही सुपर्ब दिखता है एंड ग्रे कलर का है, नो डाउट्स अच्छा दिख रहा है। और ये भी जो सेंटर कंसोल है वो भी आपको पूरा लेदराइट फिनिश में दिया गया है, तो प्रीमियमनेस आपको ऊजिंग फील हो गया इस कार के अंदर। मेन यहाँ पे आपको इसके अंदर टेन इंच का टच स्क्रीन मिल जाता है, Android Auto, Apple CarPlay, radio, Bluetooth, all those functions are there in this, no issues in that. आप एसी वेंट्स यहाँ पे देख सकते हो, आपको एकदम रेक्टेंगुलर एसी वेंट्स मिल जाते हैं। और साइड में अगर आप देखते हो तो आपको सर्कुलर एसी वेंट्स दिए गए हैं जो कि look wise is looking really good. यहाँ पे आपको ट्विटर वेंट्स दिए गए हैं जो कि again a big thumbs up. अब आप इसका स्टीयरिंग व्हील देख सकते हो। अगेन स्टीयरिंग व्हील भी बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम है क्योंकि इसके अंदर पूरा आपको लेदर रैप दिया गया है। यहाँ पे आपको कॉल कंट्रोल्स दिए गए हैं और ये एम आई डी के कंट्रोल्स, MG की ब्रांडिंग मिल जाती है और यहाँ पे थोड़ा बहुत सिल्वर एलिमेंट दिया गया है and MG also in chrome, तो काफ़ी अच्छा दिख रहा है, बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लग रही है कार। दो एयरबैग्स मिल जाते हैं इस कार के अंदर आपको। आप इसका मेन इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देख सकते हो, एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है, आपको स्पीडोमीटर मिल जाता है, टैकोमीटर मिल जाता है और बीच में आपको छोटी सी एम आई डी स्क्रीन दी गई है, वो भी कलर डिस्प्ले है, which is a big big thumbs up.
यहाँ पे आपको एसी के कंट्रोल्स दिए गए हैं और ये home button for this particular music system, तो those buttons are here. Next अगर यहाँ पे अगर आप देखते हो तो आपको यूएसबी के स्विचेस मिल जाते हैं और चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है। फ़ोन रखने के लिए जगह दी गई है। आपको ट्रैक्शन कंट्रोल का स्विच दिया गया है और हिल डिसेंट का स्विच दिया गया है। 5-speed manual gearbox जो कि again one of the best in the segment है। आपको एकदम सॉफ्ट फील होने वाला है, नो डाउट्स इन दैट। और ये भी जो पकड़ने के लिए है काफ़ी अच्छा प्रीमियम लगता है। और यहाँ पे भी अच्छा डिज़ाइन एलिमेंट दिया गया है सिल्वर कलर का। यहाँ पे आपको आपके की रखने के लिए या फ़ोन रखने के लिए जगह दी गई है। This is your hand brake और ये आपका मेन आर्मरेस्ट जिसके अंदर आप बहुत सारा सामान आराम से रख सकते हो। इसमें आपको मैनुअली एडजस्टेबल IRVM मिल जाता है, एलईडी लाइट्स मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। नेक्स्ट अगर यहाँ पे आप देखते हो तो आपको टिकट होल्डर मिल जाएगा, यहाँ पे भी टिकट होल्डर मिलेगा, नो वैनिटी मिरर, ओके। और नीचे ग्लव बॉक्स काफ़ी डीप दिया गया है, बहुत सारे सामान आराम से इसके अंदर आ जाएंगे। थर्ड सुना आपने, रियली गुड। तो बिल्ड क्वालिटी तो अच्छी है यार इसकी, नो डाउट्स इन दैट। और MG is known for good build quality पहले से ही, हेक्टर हो जाए हेक्टर प्लस हो जाए, तो वो चीज़ का आप आपको टेंशन नहीं होने वाला है। बैठने के लिए काफ़ी कंफर्टेबल लग रही है मुझे car, no doubts in that. दो लोग बड़ी आराम से बैठेंगे, तीसरे बंदे को कोई थोड़ा पतला रहेगा तो वो बैठ सकता है, क्योंकि यहाँ पे भी थोड़ा आपको हम्प है, तो ट्रांसमिशन टनल हम्प भी है, तो that is the small thing. But then हाँ, बच्चे बैठ सकते हैं इसके अंदर, but best for two people, क्योंकि आप बहुत ही आराम से बैठ के जाओगे, क्योंकि नी रूम काफ़ी अच्छा है, हेड रूम भी काफ़ी अच्छा है और लेग रूम तो is really good, nothing to talk about. यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट मिल जाता है विद कप होल्डर्स, तो कप होल्डर भी आप यूज़ कर सकते हो इसके अंदर। So yeah that is what it is. एक और अच्छी चीज़ जो यहाँ पे मिलती है that is this adjustable headrest. और हाँ, next is this AC vents with charging sockets. अब आप इस MG Astor का इंजन बे देख सकते हो। इसके अंदर आपको 1.5 लीटर petrol इंजन मिल जाता है, 4 सिलेंडर का दिया गया है, BS6 इंजन। ऊपर यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा इंसुलेशन दिया गया है, पीछे भी अच्छा इंसुलेशन दिया गया है। तो बेसिकली बहुत ही स्ट्रॉन्ग बिल्टअप है and very nicely put. Okay guys, I hope आपको एक क्विक वॉक अराउंड वीडियो अच्छा लगा हो। MG Astor SUPER VARIANT था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो definitely like, share, comment and subscribe to the Bangalore audience. अगर आपको एक कार देखनी है, खरीदनी है, you can definitely come down to MG Motors. उनका जो एड्रेस इन्फॉर्मेशन है and all the other contact details आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Do definitely call them and come and have a look, और अच्छी लगे तो बुक कर लीजिएगा। Until our next video, drive safe, be safe, be responsible, peace, bye. जय हिंद, जय भारत।